यहाँ पर ज़ैनब बहुत उदास होती है और यिल्दिज़ उसे पूछती है कि उसे क्या हुआ है। तो ज़ैनब उसे कहती है कि उसकी ज़िंदगी में जो भी आता है उसको धोखा देकर चला जाता है। तो यिल्दिज़ ज़ैनब को समझाती है कि वो आदमी तुम्हारे लायक नहीं था, तुम उसको भूल जाओ, उसके बारे में मत सोचो। यहाँ पर ज़ैनब यिल्दिज़ से कहती है, मेरी उस औरत यानी लैला से बात करवाओ, मुझे जानना है सैफिद के बारे में। इसने यिल्दिज़ और आलिया को हायर किया था सैफिद के काम के लिए। यहाँ पर आलती स्पीकर ऑन करके किसी से बात कर रहा होता है और कोई उसे कह रहा होता है कि तुम अपना काम आराम से और जल्दी जल्दी करो। और आलती उसे कहता है कि हर चीज़ मेरे कंट्रोल में है, तुम फ़िक्र मत करो, हमारा काम बहुत जल्दी हो जाएगा। मतलब ये हुआ कि आलते भी किसी के लिए काम कर रहा है और वो किसी एजेंसी का बंदा है। यहाँ पर हंदान मेलोडी को समझा रही होती है कि उसने कैसे एंगिन को अपने अदाओं से जाल में फंसाना है और उसकी ये सारी बातें आलिया सुन लेती है। यहाँ पर एंगिन कंफर्टेबल फील नहीं कर रहा होता मेलोडी के साथ, वो आगे बढ़ बढ़ के उसके सारे काम करती है। तभी उसी वक्त आलिया आ जाती है और आलिया देखकर समझ जाती है, क्योंकि वो भी पुरानी खिलाड़ी है इस काम की। आलिया को समझ आ जाती है कि खानदान ने मेलोडी को क्यों रखा है, ताकि वो एंगिन से आलिया को दूर रख सके। यहाँ पर दुआन यिल्दिज़ के पास आया उससे मिलने। यहाँ पर दुआन यिल्दिज़ से उसकी खैरियत मालूम करने आता है। यिल्दिज़ से उसकी कल की किडनैपिंग के बारे में बात कर रहा होता है। वो दुआन से कहती है कि उसकी फ़िक्र मत करे, वो बिल्कुल ठीक है। दुआन की उसकी तरफ ये केयर देखकर यिल्दिज़ बहुत खुश हो जाती है। हाँ आलिया हंदान के पास आई है और उसे कहती है कि मुझे सब मालूम है जो तुम करना चाह रही हो। हंदान भोली बन जाती है और उसे कहती है कि क्या करना चाहती हूँ, मैं तो सिर्फ अपने भाई की मदद कर रही हूँ। आलिया के जाने के बाद हंदान कहती है कि ये तो बहुत ही चालाक है, इतनी जल्दी समझ भी गई। आलिया ने कुंवर और आमिर को मेलोडी और एंगिन का पीछा करने के लिए भेजा होता है कि वो चेक करे कि वहाँ पर क्या होता है। यहाँ कुंवर और आमिर उन दोनों पर नज़र रख रहे होते हैं ताकि आलिया को रिपोर्ट दे सके। यहाँ पर एंगिन कोमल को फ़ोन करता है, उससे मिलने का कहता है, लेकिन कोमल उसको मना कर देती है ये कह कर के उसे कुंवर के साथ रात को बाहर जाना है। यहाँ पर ज़ैनब लैला से मिलने आई है सैफिद के बारे में बातें करने और उससे पूछती है कि सैफिद ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। लैला उसे कहती है कि सैफिद ऐसा ही है, वो ऐसा ही करता है, पहले मोहब्बत करता है और फिर जब उसका दिल भर जाता है तो वो उस औरत को छोड़ देता है और तुमसे शादी भी उसकी बहुत जल्दबाजी में हुई थी, जिसकी वजह से उसको बाद में बहुत रिग्रेट हुआ। ज़ैनब लैला की ये बातें सुन के और अपसेट हो जाती है और वो यहाँ से चले जाती है ये सब बातें कर कर। वो आलते कोई पता नहीं होता कि वो दोनों एक ही रेस्टोरेंट में बैठे होते हैं और वापसी पे जब वो निकलते हैं बाहर तो कोइंसिडेंस ये होता है कि वो दोनों एक ही टैक्सी में बैठ जाते हैं। ज़ैनब और आलते की आपस में थोड़ी सी लड़ाई होती है। कुंवर, आमिर और कोमल एंजॉय कर रहे होते हैं कि इतने में तरजन आ जाता है। जहाँ पर ये लोग आए होते हैं वहाँ पर तरजन गेस्ट ऑफ ऑनर होता है, उसको वहाँ पर सिंगिंग करने के लिए बुलाते हैं। तर्जन स्टेज पर जाता है तो वहाँ पर वो कोमल को इनवाइट करता है कि उसके साथ आकर गाना गाए। तो कोमल वहाँ पर नखरे करती है लेकिन फिर पागल हो जाती है, उसके साथ गाना गाना शुरू हो जाती है और बाद में कुंवर और आमिर को भी स्टेज पर बुला लेती है। यहाँ पर मेहते हिलाल को बताता है कि उस दिन सादिक, आसमा और ज़ैनब जहाँ पर गए थे उस जगह का पता लग गया है। हिलाल मेहते से कहती है कि मुझे उस जगह की सीसीटीवी फ़ोटोज़ चाहिए, ये काम तुम्हें बहुत ध्यान से करना होगा ताकि किसी को पता ना लग सके इसका। यहाँ आलते और कोमल सुबह जॉगिंग पर गए होते हैं। जब वो लोग वापस आते हैं तो आलिया खड़ी होती है।
आलिया आलते से कहती है कि उसे ऑफिस छोड़ दे, लेकिन आलती उसे कहता है कि उसको तो घर जाना है, अपने कपड़े चेंज करने हैं पहले। लेकिन आलिया उसको इंसिस्ट करती है कि उसको पहले ऑफिस छोड़ दे, तो आलते मान जाता है। हाँ, कोमल आलते को अंदर लेके जाती है कहकर कि उसकी कोई चीज़ अंदर रह गई थी। आलते उसके साथ अंदर जाता है और आलिया को अंदर गाड़ी में बैठने को कहता है। आलिया गाड़ी में बैठकर उसकी गाड़ी की तलाशी लेती है कि शायद उसको कोई काम की चीज़ मिल जाए। आलते की गाड़ी की तलाशी लेते वक्त आलिया को वॉइस चेंजर मिलता है। आलिया जब चेक करती है वॉइस चेंज करके तो वो देखती है कि तो सेम वॉइस है जिससे उसको अननोन कॉल्स आ रही होती हैं। वो समझ जाती है कि सारी अननोन कॉल्स आलते ही कर रहा था उसको। यहाँ पर दुआन ने सू से मिलना होता है, इसलिए वो यिल्दिज़ और सू को अपने घर बुलाता है। यहाँ पर दुआन यिल्दिज़ को कहता है रात को उसके साथ डिनर पर जाने के लिए। फिर दिखाते हैं फ्लैशबैक। यहाँ पर हिलाल दुआन को रिकॉर्डिंग दिखा रही होती है यिल्दिज़ की किडनैपिंग की, जिस दिन वो किडनैप हुई थी, कि कैसे आसमा, सादिक और ज़ैनब यिल्दिज़ से मिलने जाते हैं उस दिन, और ये कि यिल्दिज़ ने उसको बेवकूफ़ बनाया है। दुआन को लगता है कि सारा किडनैपिंग माफिया सारा यिल्दिज़ का प्लान था, जबकि यिल्दिज़ के इतना दिमाग नहीं है कि वो इतना कुछ प्लान कर सके। यहाँ पर आलिया जब ऑफिस पहुँचती है तो वो आलते को रोकती है बात करने के लिए और उसको दिखाती है वॉइस चेंजर। वो उसे कहती है कि मुझे तुम्हारी गाड़ी से मिला ये। आलिया आलते को धमकी देती है कि मैं सब कुछ दुआन को बता दूंगी, तुम चाहते हो कि मैं दुआन को कुछ ना बताऊं तो तुम मुझे बता दो, हो सकता है मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकूं। तो आलते आलिया को हर चीज़ बता देता है कि वो इटालियन कंपनी का बंदा है, उसको इसलिए भेजा गया है ताकि वो दुआन की कंपनी की इंफॉर्मेशन लीक कर सके। आलते सब बताने के बाद चले जाता है वहाँ से। पर आलिया ने आलते की सारी बातें रिकॉर्ड कर ली होती हैं। वो बहुत खुश होती है क्योंकि उसके हाथ में एक और चीज़ लग गई है, जिसकी वजह से वो दुआन की नज़रों में और अच्छी बन सके। पर आलिया एंगिन से कहती है उसके साथ रात को डिनर पर जाने के लिए, जिस चीज़ की वजह से हंदान आलिया को एंगिन से दूर रख रही थी, अब आलिया वही चीज़ करेगी। यहाँ रात में आलिया और एंगिन डिनर पर आए हुए हैं और आलिया एंगिन के साथ बहुत फ्री हो रही होती है। आलिया एंगिन से कहती है कि तुम्हारे साथ उठने बैठने के लिए एक अपर क्लास औरत चाहिए जो तुम्हारे साथ रह सके और तुम्हारा बहुत ख्याल रख सके, और वो औरत मैं हूँ। एंगिन आलिया की बातें सुन के थोड़ा बहुत हैरान हो रहा होता है। ये एकदम से दिखाते हैं कि सामने से दुआन और यिल्दिज़ आ रहे होते हैं। दुआन और यिल्दिज़ भी एंगिन और आलिया को देखते हैं। इसको देखकर एंगिन के तो दिखाते हैं जैसे कि होश उड़ गए हों। आलिया एंगिन से कहती है देखो यिल्दिज़ ने मुझे बताया भी नहीं कि वो भी रात को यहाँ पर आ रही है। एंगिन यिल्दिज़ को देखकर बहुत हैरान होता है और ये तो बाद में पता लगेगा कि यह क्या बात थी जो एंगिन इतना हैरान हो रहा होता है। यहाँ पर एपिसोड का एंड होता है। अब मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। Okay bye bye.